Good morning students, welcome to another session of our online classes. हम पढ़ रहे थे Brahma by Ralph Waldo Emerson. इसकी इंट्रोडक्शन हमने पढ़ ली थी, कॉन्टेक्स्ट पढ़ लिया था कि इस पोइम में जो है वो पोइट ने क्या लिखा है, कौन स्पीकर है, वो सारा कुछ। अब हम जो है इसकी समरी पढ़ने जा रहे हैं स्टैंजा बाई स्टैंजा। तो पहले स्टैंजा में कहते हैं ब्रह्मा, इसमें जो स्पीकर है वो ब्रह्मा खुद हैं। और ब्रह्मा, जैसे मैंने आपको लास्ट क्लास में भी बताया था कि ये one of the three important gods of Hinduism है। सबसे टॉप के थ्री जो मतलब जिनको माना जाता है, जिसमें क्रिएटर, डिस्ट्रॉयर, क्रिएटर जो है वो माना जाता है ब्रह्मा को, और डिस्ट्रॉयर माना जाता है शिवा को। तो ई, ई और तीसरे जो हैं वो विष्णु हैं। इनमें से एक जो है ब्रह्मा, उनको माना जाता है। और ब्रह्मा जो से की जो पर्सनालिटी थी उनसे बड़े ही इंस्पायर्ड थे Ralph Waldo Emerson, और उन्हीं को फिर वो बता रहे हैं, उन्हीं की पर्सनैलिटी और कैरेक्टरिस्टिक्स जो हैं वो यहाँ हमारे सामने रख रहे हैं। और उन्होंने जो माउथ पीस बनाया है, यानी जो बोलने वाला नरेटर बनाया है, वो ब्रह्मा को खुद बनाया है, यानी ब्रह्मा खुद जो हैं वो अपनी सिफात हमें बता रहे हैं। If the red slayer think he slays और if the slain think he is slain. यहाँ पे रेड स्लेयर का मतलब हो गया द गॉड ऑफ डेथ, कि अगर जो गॉड ऑफ डेथ हैं या जो फरिश्ता हैं या एंजल हैं डेथ के, अगर उन उसको ये उनको ये लगता है कि उसने जो है वो मारा है किसी को, यानी किसी की जो है आत्मा निकाली है, रूह कब्ज़ की है, या फिर वो जो मर गया जिसकी रूह निकल गई उसको लगता है कि वो मर चुका है, they know not well the subtle ways. तो उन लोगों को, यानी मारने वाले को, यानी रूह निकालने वाले को और जिसकी रूह निकल रही है, दोनों को जो है ये पता नहीं है कि किस तरीके से मैं काम करता हूँ। यानी ब्रह्मा कह रहे हैं कि मेरे जो सटल वेज हैं, जो एकदम सटीक वे वेज हैं, तरीके हैं, उनके बारे में ये लोग नहीं जानते। I keep and pass and turn again. मैं जहाँ चाहता हूँ रुकता हूँ, जहाँ चाहता हूँ वहाँ से पास हो जाता हूँ, और फिर जहाँ चाहता हूँ वहाँ से मुड़ जाता हूँ। यानी मैं आराम से जो है इस पूरे यूनिवर्स में, पूरे वर्ल्ड में जो है आ जा सकता हूँ। और ये जो मारना और मरना है ये भी मेरे अंडर ही है, यानी कोई मेरी मर्ज़ी के बिना जो है किसी को मार नहीं सकता और कोई मेरी मर्ज़ी के बिना मर नहीं सकता। नेक्स्ट स्टैंजा में कहते हैं far or forgot to me is near. Far का मतलब हो गया दूर और फॉरगॉट का मतलब हो गया भूलना, लेकिन यहाँ पे कहने का मतलब है पोइट का, ब्रह्मा का, कि मेरे लिए फार और नियर दोनों सेम है। यानी इंसानों के लिए होगा कि वो चीज़ नज़दीक है और ये चीज़ पास है, लेकिन मेरे लिए सब सेम है, क्योंकि मैं जो हूँ डिवाइन हूँ, मैं स्पिरिचुअल हूँ, मेरे सारी चीज़ें मेरी हैं, सारे पावर मेरे हैं, इसलिए मेरे लिए कोई भी चीज़ दूर नहीं है और कोई भी पास नहीं है, दोनों मेरे लिए सेम है।
Shadow and sunlight are the same, मेरे लिए शेडो और सनलाइट, रोशनी और अंधेरा, लाइट एंड डार्कनेस, क्योंकि शेडो डार्क होती है, ब्लैक होती है, ये दोनों चीज़ें भी मेरे लिए सेम है, कोई डिफरेंस मेरे लिए इसमें नहीं है। मैं लाइट में से भी गुजर सकता हूँ, मैं डार्कनेस में से भी गुजर सकता हूँ, और यही जो है मैंने ही इन चीज़ों के जो है वो रचना की है, तो इसलिए मेरे लिए सनलाइट और डार्कनेस यानी शेडो दोनों सेम है, ये कह रहे हैं Brahma. The vanished gods to me appear, वो गॉड जो कि वैनिश हो चुके हैं यानी ख़त्म हो चुके हैं, जो देवी देवता, वो मेरे सामने आते हैं, मुझे अपीयर होते हैं, यानी मुझे दिखते हैं। वो लोगों को चाहे नहीं दिखते होंगे, इंसानों को या दूसरे देवी देवताओं को नहीं दिखते होंगे, लेकिन मुझे वो गॉड्स, वो देवी देवता दिखते हैं। And one to me are shame and fame, और मेरे लिए दोनों बातें एक ही हैं, यानी दोनों चीज़ें एक ही हैं, चाहे वो शेम हो यानी बेइज्जती हो, या फेम हो या किसी की शोहरत हो, इज्जत हो, दोनों मेरे लिए सेम है, क्योंकि <clears throat> ये दोनों चीज़ें मेरी ही रचना है और दोनों चीज़ें मेरे ही अंडर हैं, और शेम और फेम दोनों मेरे लिए हैं, सॉरी मतलब, अ, दोनों जो है मेरे लिए एक हैं और मेरे ही कंट्रोल के अंदर हैं, यानी मैं जिसे चाहूँ शेम दूँ, मैं जिसे चाहूँ फेम दूँ। They reckon ill who leave me out, वो लोग जो मुझे लीव करते हैं यानी जो मुझे भूल जाते हैं और लीव मी आउट या अपनी दुआओं में मेरा नाम नहीं लेते, वो इल रेकन करते हैं। इल, इल रेकन का मतलब यहाँ पे मतलब हो गया कि वो गलत काम करते हैं या वो ऐसा काम करते हैं जिससे कल उनको पछतावा होगा, cause for regret. When me they fly I am the wings, जब ये लोग उड़ते हैं तो उनके जो विंग्स होते हैं यानी इनकी जो पर है वो मैं हूँ, यानी मैं ही इनके परों को जो है वो पावर देता हूँ। उड़ने का मतलब यही हो गया कि जब कोई इंसान जो है उसकी, अ, स्पिरिचुअल फ्लाइट होती है तो मैं ही वो हूँ जो कि इसको विंग्स देता हूँ, पर देता हूँ। I am the doubter and the doubt, शक करने वाला भी मैं ही हूँ और शक भी मैं ही हूँ, यानी इन शक की रचना भी मैंने की है, शक करने वाले की रचना भी मैंने की है, इसलिए दोनों चीज़ें ही मैं हूँ। I am the hymn the Brahmin sings, और मैं वो हिम्न हूँ, हिम्न का मतलब वो श्लोक हूँ या वो, अ, म, कह सकते हैं हम जिसे जिनको हम वर्स कहते हैं, वैसा जो वर्सेस जो है वो गाई जाती हैं ख़ासतौर पे उनको हिम्न कहते हैं, ख़ासतौर पे वेदास की। तो जो हिम्न जो हैं, जो, म, दुआएँ या प्रेयर जो गाते हैं कौन, ब्राह्मण्स, मैं वो हिम्न हूँ, मैं वो दुआएँ हूँ, मैं वो वर्सेस हूँ। ब्राह्मण जो है यहाँ पे, अ, एक तो, अ, कास्ट बेस्ड ब्राह्मण वो भी बताया गया क्योंकि he, uh, is, uh, known as the, uh, controller and keeper of the knowledge of Hindu religion. साथ ही साथ इसमें ब्राह्मण का मतलब ये भी बताया गया है कि जो वर्शिपर हैं, जो कि ब्रह्मा की वर्शिप करते हैं।
The strong gods pine for my abode. Strong god जो हैं, जो बड़े बड़े देवी देवता हैं, वो मेरे अबोर्ड के लिए, यानी मेरी जो रहने की जगह, यानी पूरी ये दुनिया है, सृष्टि है, ये कायनात है, ये यूनिवर्स है, इसके, इसको लेने के लिए, यानी इस पर राज करने के लिए, इस, इस पर बैठने के लिए जो है वो पाइन करती हैं, यानी उनके जलन से और रश्क से अंदर से जो है उनको दर्द होता है, यानी वो चाहते हैं कि वो मेरी जगह आके ले ले। And pine in the vain the sacred seven, और वो लोग भी रश करते हैं, जलते हैं और वो मेरी जगह आना चाहते हैं, जो कि सात बड़े जो ह्यूमन फिगर्स हैं किसमें, हिंदू फिलोसफी में। But thou meek lover of the good, लेकिन ओ लवर ऑफ द गुड, के जो जो आप आप हो, यानी रीडर्स को कहते हैं कि आप हो जो मीक हो, यानी कमज़ोर हो, और लवर ऑफ गुड हो, और अच्छाई से जो प्यार करते हो, अच्छे काम करते हो, find me and turn thy back on heaven, मुझे ढूंढो और अपनी बैक जो है करो हेवन की तरफ, यानी जन्नत के लिए या स्वर्ग के लिए जो है वो मेरी पूजा ना करो या मुझे याद ना करो, बल्कि सिर्फ मेरी खातिर, यानी मुझे ही खुश करने के खातिर, मेरे ही खातिर, मेरे ही लिए जो है मेरी वर्शिप करो। तो कुल मिला के ब्रह्मा जो है इसमें अपने कैरेक्टरिस्टिक्स बता रहे हैं कि मैं ही जो हूँ सनलाइट हूँ, मैं ही जो हूँ शेडो हूँ, मैं ही फेम हूँ, मैं ही शे मैं ही शेम हूँ, ये दोनों चीज़ें मेरे अंडर हैं। मैं डाउट भी मैं हूँ, डाउटर भी मैं हूँ, मेरे लिए कोई भी चीज़ जो है वो नज़दीक नहीं है, कोई भी चीज़ दूर नहीं है, कोई भी चीज़ नीचे नहीं है, कोई भी चीज़ ऊपर नहीं है, और मैं वो हिम्न हूँ, वो प्रेयर हूँ जो कि ब्राह्मण जो है वो सिंग करते हैं। और मैं आ, मेरे जो ये तख्त है, ताज है, मेरी जो यूनिवर्स है, ये सारा कुछ इन सबको देख के जो है वो बड़े बड़े देवी देवता जो हैं वो जलते हैं मुझसे और मेरी जगह हासिल करना चाहते हैं। और वो कहते हैं रीडर्स को कि ओ मेरे वर्शिप करने वालों, कि जन्नत के लिए, स्वर्ग के लिए मेरी वर्शिप ना करो, मेरी पूजा ना करो, बल्कि सिर्फ मेरे लिए जो है मेरी पूजा करो। तो this was the summary of Brahma by Emerson.